नमस्कार दोस्तों, आप लोगों को याद होगा 2015-16 के अंदर भारत के मार्केट में आप निकल जाओ और किसी सामान को हाथ लगा दो तो मोस्ट प्रोबेबली वो चाइनीज प्रोडक्ट ही निकल रहा था। इवन अगर मैं मोबाइल फोन की बात करूँ तो कई सारे सस्ते चाइना के मोबाइल फोन जो है भारत के मार्केट में मिलते थे, इस तरीके के होते थे और लोगों के शौक बहुत पूरे करते थे। मतलब 500, 600, 700 इस रेंज में मिल जाते थे। खराब क्वालिटी के फोन होते थे, साथ में भारत की डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को भी खराब करते थे। ऐसी कंडीशन में भारत सरकार द्वारा 2017 के अंदर 10% तक कस्टम ड्यूटी लगाई गई थी Information and Communication Technology के कुछ प्रोडक्ट पे, जिसके अंदर मोबाइल फोन थे और मोबाइल फोन के कुछ कंपोनेंट थे, ताकि जो चाइना का सामान है, देखो होता क्या था इससे, जैसे ये India का डोमेस्टिक मार्केट है, इसके अंदर सौ रुपए का सामान जो है वो बन रहा है, सौ रुपए का मोबाइल फोन बन रहा है, चाइना जो है वहां से नब्बे रुपए का बेच रहा है। तो ऐसी कंडीशन में भारत जो है वो उसके ऊपर दस प्रतिशत कस्टम ड्यूटी लगा देगा, इवन पंद्रह परसेंट लगा देगा, ताकि ये क्या है नाइनटी नाइन तक आ जाए। ऐसी कंडीशन में कुछ कंपटीशन क्रिएट हो कि भाई नाइनटी नाइन का चाइना का खराब आइटम है और सौ रुपए में अच्छा आइटम India का मिल रहा है, तो आदमी जो है वो India का खरीद ले। तो भारत के मार्केट को बचाने के लिए, भारत के अंदर डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने के लिए और चाइना की इस डंपिंग को कम करने के लिए भारत ने ये ड्यूटी लगाई। पर European Union को ये ड्यूटी पता नहीं क्यों पसंद नहीं आई, क्योंकि ऑब्वियसली उसका भी नुकसान हो रहा था ना, क्योंकि उसके प्रोडक्ट के ऊपर भी कस्टम ड्यूटीज लग रही थी, जिसके कारण से उस समय पे European Union ने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर केस दायर कर दिया था। ये आप आर्टिकल देख सकते हो दो अप्रैल दो हज़ार उन्नीस का। बाद में European Union का इसी के अंदर साथ दिया था चाइना ने, थाईलैंड ने, यूनाइटेड स्टेट्स ने, कनाडा ने। ये आर्टिकल आप देख सकते हो तेईस मई दो हज़ार उन्नीस का। जब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में ये केस गया तो भारत भी दिमाग लगाया और भारत ने जो दस परसेंट कस्टम ड्यूटी थी, बोले कि अब केस हो ही चुका है तो एक काम करते हैं बढ़ा देते हैं इसको, बोले बीस परसेंट कस्टम ड्यूटी लगेगी आज से। तो भारत ने बीस प्रतिशत तक की कस्टम ड्यूटी जो है वो लगा दी। अब European Union, चाइना और थाईलैंड वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में केस तो करके आ गए, पर वहां पे बोले क्या, मतलब क्या रीजन था कि भारत क्यों कस्टम ड्यूटी नहीं लगा सकता। इनका कहना था कि भारत ने Information Technology एग्रीमेंट साइन किया है छब्बीस मार्च नाइनटीन नाइंटी सेवन में, और इस एग्रीमेंट के तहत कुछ Information Technology के प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कंप्यूटर है, टेलीकम्युनिकेशन इक्विपमेंट है, सेमीकंडक्टर है, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट है, इनके ऊपर कोई भी देश जो इस एग्रीमेंट का पार्ट है वो टैरिफ नहीं लगाएगा, कोई भी टैरिफ नहीं लगाएगा, बिल्कुल फ्री ट्रेड होगा Information और Communication Technology के प्रोडक्ट्स का जो यहां पर मेंशन है उनका।
और ये कहते हुए इन्होंने कहा कि देखो भारत भी क्योंकि इस एग्रीमेंट का पार्ट है, इस कारण से भारत को भी कोई भी टैरिफ नहीं लगाने होंगे। इवन अब आप कहोगे कि अगर भारत टैरिफ नहीं लगाएगा, दूसरे देश टैरिफ लगाएँगे तो भारत की दिक्कत हो जाएगी। नहीं, क्योंकि इस एग्रीमेंट के अंदर आप देखो यूनाइटेड स्टेट्स, कनाडा, पूरा European Union, चाइना, रशिया, दुनिया के सबसे बड़े इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के प्रोडक्ट के कंज्यूमर और प्रोड्यूसर्स हैं। पूरे विश्व का 97% तक का इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का व्यापार यही देश होल्ड करते हैं सब। ऐसी कंडीशन में वो सभी इसी एग्रीमेंट के अंदर है, जिसके कारण से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के प्रोडक्ट का फ्री फ्लो हो सके, इस कारण से ये एग्रीमेंट किया गया था। तो फिर भारत ने यहाँ पर क्या बोला, भारत ने कहा कि देखो 1997 में जब एग्रीमेंट हुआ था उस समय पर मोबाइल फोन इसके अंदर था ही नहीं, मतलब ये जो लिस्ट है इस लिस्ट के अंदर मोबाइल फोन शब्द यूज नहीं किया गया। हमने तो जिन इक्विपमेंट के ऊपर लगाया है टैरिफ या कस्टम ड्यूटी, वो मोबाइल फोन पे है, वो ऐसे इक्विपमेंट पे है जिनका नाम इस लिस्ट में शामिल ही नहीं है। इस कारण से हम इस कस्टम ड्यूटी को कंटिन्यू करेंगे। फिर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में ये सारा केस चलता रहा। 2023 के अंदर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने अपना डिसीजन दिया और ये डिसीजन दिया भारत के खिलाफ। कहा कि European Union, चाइना वगैरह सही है, भारत ने ये जो कस्टम ड्यूटी लगाई है मोबाइल फोन के प्रोडक्ट के ऊपर वो गलत है। भारत तो अटक गया। और देखो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मैं आपको पहले स्ट्रक्चर बताता हूँ, स्ट्रक्चर कैसे काम करता है। पहली होती है मिनिस्टेरियल कॉन्फ्रेंस। हर दो महीने के अंदर, हर दो साल के अंदर एक बार मिनिस्टर्स आपस में मिलते हैं, चीजों को डिसाइड करते हैं। फिर उसके बाद में एग्जीक्यूटिव काउंसिल्स होती हैं जो उनके डिसीजन को इंप्लीमेंट करती है। वहीं दूसरी तरफ होता है डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी, कि अगर कोई भी दो देशों के बीच में dispute है तो उस dispute को यहाँ पर सॉल्व किया जाता है। इसके अंदर ना, जैसे भारत के अंदर क्या है कि कोई भी dispute होगा तो पहले हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट के बाद आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो, है ना। सिमिलरली यहाँ पर भी इसी तरीके का स्ट्रक्चर बनाया गया, टू टायर स्ट्रक्चर, जहाँ पर पहले केस जो है वो डिस्प्यूट सेटलमेंट पैनल में चलेगा। आपको लगता है कि यार मेरे को न्याय नहीं मिला तो आप अपीलेट बॉडी में जा सकते हो। भारत के खिलाफ जो डिसीजन आया था वो डिस्प्यूट सेटलमेंट पैनल का आया था। भारत ने अपीलेट बॉडी के अंदर फिर केस दर्ज कर दिया और जब तक ये केस चल रहा है तब तक हम कस्टम ड्यूटी को कंटिन्यू कर सकते हैं, अभी भी करना है। अब ये केस कब तक चलेगा आप देखना भारत ने क्या दिमाग लगाया। देखो अपीलेट बॉडी की, की अगर मैं बात करूँ तो अपीलेट बॉडी के अंदर जो जजेस हैं वो अभी अवेलेबल ही नहीं है, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स के कई सारे केसेस अपीलेट बॉडी के अंदर चल रहे थे, इस कारण से उसने किसी भी जज को नियुक्ति नहीं होने दिया। 2019 के बाद से यहाँ पर कोई भी जज नियुक्त नहीं है, जिसके कारण से भारत ने भी अपना केस वहाँ पे ले जाके दायर कर दिया, कह दिया कि जज तो है नहीं, जब रिजल्ट आएगा तब हटा देंगे कस्टम ड्यूटी। तो वो चीज यहाँ पर देखने को मिल रही है, जिसके कारण से भारत ने यहाँ पर कस्टम ड्यूटी भी नहीं हटाई।
अब European Union वगैरह को दिक्कत हो गई कि भाई साहब केस तो जीत गए पर कस्टम ड्यूटी तो फिर भी नहीं हटी। तो अब European Union जो है वो भारत से मांग रहा है कंसेशन, ठीक है। अब वो कंसेशन क्या मांग रहा है उसे मैं शुभेंद्र चौहान इस सेशन के अंदर डिस्कस करूँगा, बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में SRC 10 टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। इसके अलावा अगर आप लोग को यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना, India के टॉप एजुकेटर से पढ़ना Unacademy के ऑफलाइन सेंटर के अंदर, तो Unacademy के ऑफलाइन सेंटर ऑलरेडी खोले जा चुके हैं करोलबाग के अंदर, प्रयागराज के अंदर और मुखर्जी नगर के अंदर। अगर आप लोग इस कोर्स को लेना चाहते हो तो आप विजिट कर सकते हो हमारे सेंटर पे, वहां पे जाके सेंटर के लोगों से बात कर सकते हो कि भाई साहब कैसा कोर्स है, क्या क्या मेरे को मिलेगा। वो आपको सारी जानकारी दे देंगे कि ये चीज़ आपको मिलेंगी, फिर वो आपको फीस बताएंगे। जब आपको फीस बताएंगे ना, कहना कि यार मैं शुभेंद्र सर का स्टूडेंट हूँ, SRC 10 कोड लगा दो, उसके बाद आपको 40% का डिस्काउंट मिलेगा। इतना ही नहीं, अगर आप Unacademy का कोई ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन भी लेते हो, वहां पर भी आप SRC 10 कोड लगाते हो तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट अवेलेबल हो जाएंगे। चाहे आप यूपीएससी का लो, SSC का लो, बैंकिंग का लो, कोई भी कोर्स लो, कोड SRC 10 लगा देना। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि यार मैं किसी और शहर में हूँ, मैं ऑफलाइन सेंटर में नहीं जाना चाहता, जा नहीं सकता वहां तक, मेरे को घर बैठे बैठे पता लग जाए कि ऑफलाइन सेंटर में क्या क्या मिलता है, तो नीचे गूगल फॉर्म पिन कर दिया, उसको फिल आउट कर देना, हमारी टीम जो है आपको रीच आउट कर देगी। चलिए दोस्तों आगे की बात समझेंगे, बट उसके पहले एक सवाल मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि पन्ना टाइगर रिजर्व कहाँ लोकेटेड है? आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर, गुजरात के अंदर, राजस्थान के अंदर। सही जवाब आप नीचे कमेंट के अंदर दोगे और जो बच्चा सही जवाब देगा ना उसके कमेंट के ऊपर मैं हार्ट पिन करूंगा, ठीक है। चलिए अब हुआ क्या है, देखो वही मैंने बताया कि European Union ने केस तो दर्ज किया, केस जीत भी गया, पर कस्टम ड्यूटी हटी नहीं। तो अब European Union कह रहा है कि हमें कंसेशन दे दो, पर अब भारत कह रहा है कि नहीं, ये तो ग्लोबल नॉर्म्स के खिलाफ है। क्यों? क्योंकि according to the World Trade Organization rule किसी भी एक देश को कस्टम ड्यूटी के लिए कंसेशन नहीं दिया जा सकता। व्यापार के रूप में सबको इक्वली ट्रीट किया जाएगा कि जितना टैरिफ European Union पे लगा है उतना ही चाइना पे और उतना ही यूनाइटेड स्टेट्स पे। अगर European Union को कंसेशन दिया जाता है तो सीधी सी बात है ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के नियमों के खिलाफ है, इस कारण से भारत ने उस चीज को मना कर दिया। भारत ने कहा कि हमारे पास दूसरा ऑप्शन है, बोले क्या? बोले फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर लो। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है क्या? एक और ऑप्शन आता है मोस्ट फेवर्ड नेशन का। मोस्ट फेवर्ड नेशन क्या होता है कि जैसे European Union है, इसको हम लोगों ने मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा दे दिया, तो इसके लिए स्पेशली हम कस्टम ड्यूटी को कम कर सकते हैं। पर मोस्ट फेवर्ड नेशन हमेशा रेसिप्रोकेसिटी पे काम करता है और इक्वालिटी पे काम करता है। मतलब, मतलब कि भारत ने मान लो Information Technology के प्रोडक्ट के ऊपर कंसेशन दिया European Union को, तो फिर European Union को भी किसी और प्रोडक्ट पे देना पड़ेगा। मान लो उसने पेन पे दे दिया, तो ये आपस में मोस्ट फेवर्ड नेशन का एक एग्रीमेंट टाइप से हो गया।
अब अगर कोई और देश भारत को आगे कहता है कि हम आपको पेन के ऊपर कंसेशन देंगे, आप हमको Information Technology के प्रोडक्ट के ऊपर कंसेशन दे दो, तो भारत को देना पड़ेगा, ये नियम कहते हैं। हालाँकि भारत देता नहीं है, बात अलग है, पर नियम ये कहते हैं। तो भारत ने कहा कि देखो मोस्ट फेवर्ड नेशन का आपको दर्जा दे देंगे, पर फिर वही रेसिप्रोकेसिटी की बात आएगी, इक्वालिटी की बात आएगी, दूसरे देश हमारे सर पे चढ़ेंगे कि हमको भी दे दो, तो ऐसी कंडीशन हमको नहीं चाहिए। तो एक काम करते हैं, जब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर रहे हैं तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर बैठ के हम डिस्कस कर लेंगे, तब हम आपको कस्टम जो है वो Information Technology के प्रोडक्ट पे भी कम कर देंगे। तो ये सारी चीजें जो है वो आपस में निर्धारित की गई है, बात की गई है। आई होप आप लोगों को ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे ऐसा रिटर्न कमेंट करना। आज के लिए इतना ही दोस्तों, दैट्स ऑल फॉर my side. जय हिंद, जय भारत।